Hey everyone, welcome back. तो बच्चों तुम में से बहुत सारे बच्चे जो अभी भी परेशान हैं कि यार कंपार्टमेंट लग गया या Marks कम आ गए तो यार अब तो हमारा सेशन बर्बाद हो गया या हमारे ऊपर में एक दाग लग गया, तो बिल्कुल गलत सोच रहे हो, because तुम्हारे Marks बढ़ना तय है। ठीक है, ये एकदम कंफर्म हो जाओ, पहले तुम खुद से कॉन्फिडेंट हो जाओ कि यार तुम्हारे Marks बढ़ना तय है, यानी कि still you have a lot of chances. अब बहुत सारे बच्चों के पास मेरे पास में मेल आ रहे हैं कि सर, अ, Copy Rechecking के लिए रिवैल्यूएशन के लिए जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए। मेरे पीछे इस वक्त है सीबीएसई का जो सर्कुलर, जो Copy रिवैल्यूएशन Rechecking के लिए जो सर्कुलर है वो इस वक्त है, वो मैं तुमको कल एक वीडियो दे चुका हूं, पहले मैं तुमको दिखा देता हूं। ये देखो, ये वीडियो मैं तुमको दे चुका हूं कि किस तरह से Step by Step process से तुम जा सकते हो, अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, और साथ ही साथ में भाई देखो, अ, Class 11 में क्लासेस शुरू हो चुके हैं। ठीक है, तो Class 11 को लेकर के सबसे बड़ा जो चीज है वो है क्या, ये इस वीडियो को जरूर देखना। इस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूं, इसको जरूर देखना सो that कि क्लैरिटी हो जाए Class 11 को लेकर के। अब यहां पर जल्दी से आओ और भाई पहले तो वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो सबको और लिख दो सर we will win, जीतेंगे। अभी भी पॉजिटिव ये कॉन्सेप्ट रखो। ठीक है, तो यहां पे देखो एक बड़ा सवाल जो तुम लोगों के मन में आ रहा है कि सर Marks बढ़ेंगे कि नहीं बढ़ेंगे। अभी भी बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हैं, मैं देख रहा हूं कि यार Marks मतलब जो है वो घट तो नहीं जाते हैं, Copy Rechecking करवाना चाहिए कि नहीं करवाना चाहिए। अब मैं टू द पॉइंट बात कर रहा हूं, छोटा सा वीडियो है, ध्यान से सुनना। देखो भाई, Copy Rechecking डेफिनेटली तुम्हें करवाना चाहिए क्योंकि ये लास्ट होप है तुम लोगों का। अगर तुमको लगता है कि तुमने बहुत शानदार आंसर दिया था, ठीक है, तुम्हारा पेपर बहुत अच्छा गया था, बहुत शानदार गया था, लेकिन एक्सपेक्टेड Marks नहीं आए, या जैसे मैंने बहुत सारे बच्चों का देखा, सुना, सुना भी, न्यूज में भी मैं देख रहा हूं कि यार सर 25 25 30 30 पन्ना भर के आए थे और Marks बहुत कम मिले हैं, ऐसा कैसे हो सकता है। तो अगर तुम इतने कॉन्फिडेंट हो तो यार क्यों तुम रुक जा रहे हो। देखो रुकने के पीछे एक ही रीजन हो सकता है, वो मैं समझ सकता हूं भाई, मैं भी, अ, एक मिडिल क्लास फैमिली से हूं, बिलोंग करता हूं, जो तुम प्रॉब्लम फेस करते हो मैं भी वही करता हूं। तो यहां पे मैं समझ सकता हूं एक ही इशू सबसे बड़ा है, वो है चार्जेस, कि 500 रुपीस तुमको लग रहा है, ठीक है, फिर 500 लग रहा है, फिर 100 लग रहा है। ट्वेल्थ वाले केस में जब फोटोकॉपी तुम लोगे तो यहां 700 रुपए लग रहा है। तो यहां पे एक पैसा वाला मुद्दा तो है, लेकिन सवाल पूरी जिंदगी का है और अगर तुम कॉन्फिडेंट हो तो मेरे ख्याल से तुम्हें जाना चाहिए। पहला मैं यहां पे एक बार फिर से क्लैरिटी कर दे रहा हूं क्योंकि बच्चे बार बार पूछ रहे हैं सर मैं डायरेक्ट स्टेप 2 करवा लूं तो, कि मतलब डायरेक्ट स्कैन कॉपी मंगवा लूं तो, ऐसा नहीं हो सकता बच्चा पार्टी। मैं तुम लोगों को पहले ही बता चुका हूं कि ये बेवकूफी नहीं हो सकती। ये स्टेप 1 है, ये स्टेप 2 है और ये स्टेप 3 है। तो मतलब तुम डायरेक्ट स्टेप 3 में नहीं जा सकते, डायरेक्ट स्टेप 2 में नहीं जा सकते। अब मेरी बात सुनो, Marks बढ़ेंगे या नहीं बढ़ेंगे या कट तो नहीं जाएंगे, इसका सिंपल सा फंडा बहुत सिंपल से समझना। स्टेप 1 में तुम्हारा क्या हो रहा है, जो अभी तुम अप्लाई करोगे, जिसके लिए अभी ऑनलाइन विंडो हो गया है और मैंने तुमको वीडियो दे भी दिया है कि वेरिफिकेशन ऑफ Marks में क्या होता है, सिर्फ Rechecking होता है, रीटोटलिंग होता है। ठीक है, मतलब जो तुमको Marks मिले हर क्वेश्चन के ऊपर में उसको वो रीटोटल बस एक बार करेंगे कि हो सकता है जैसे होता है ना 2 + 3 तो 5 होना चाहिए, गलती से वहां पे किसी ने 3 कर दिया, या 2 + 5 कितना हुआ 7 होना चाहिए, किसी ने वहां पे 5 ऐड किया, होता है ऐसा ह्यूमन मिस्टेक है, हो सकता है। तो ये सिर्फ होता है यहां पर। अब सेकंड स्टेज में होता है तुमको आंसर शीट का कॉपी मिलता है। अब इसका मतलब क्या हुआ, वेरिफिकेशन ऑफ Marks में तुम्हारे फर्स्ट स्टेप में तुम्हारे कोई Marks नहीं कट सकते, बढ़ गए ये चांस हो सकता है, घट जाएंगे ऐसा नहीं हो सकता। दूसरा बात, scanned copy of answer sheet, तो यहां पे तुम अपना स्कैंड आंसर शीट मंगवाओगे, टीचर का आइडेंटिटी छुपा करके बाद बाकी तुमको दे दिया जाएगा तुम्हारा कॉपी, ठीक है। अब उसमें भी तुम्हारे Marks नहीं कटने वाले, क्योंकि वो कॉपी तुम्हारे पास आई है। तुम अपने कॉपी को पलटोगे, देखोगे अरे हाँ यार पांचवें नंबर क्वेश्चन में मुझे चार नंबर मिलना चाहिए था, टीचर ने जीरो दे दिया या एक दे दिया या दो दे दिया। फिर दसवें नंबर में तुमको इतने Marks मिलने चाहिए थे, तुम वो देखोगे उसमें कम दे दिया। फिर उस particular question, suppose question number five में तुमको इशू है, इलेवन में इशू है और थर्टीन में इशू है, तो इन तीन क्वेश्चन के लिए तुम तीसरे स्टेप में Copy Rechecking के लिए क्लेम करोगे और पर हेड यहां पर, मतलब पर क्वेश्चन यहां पर हंड्रेड रुपीज लगेगा, मतलब यहां हंड्रेड, यहां हंड्रेड, यहां हंड्रेड, मतलब तीन क्वेश्चन अगर तुम चेकिंग करवाना चाहते हो Rechecking, तो तीन सौ रुपया तुमको अप्लाई करना पड़ेगा। तो Marks कटने के चांसेस नहीं है, कॉन्फिडेंट हो तो you should go for this. बस एक ही एक ही इशू है, वो मैं समझ रहा हूं, ठीक है, वो है पैसे का। लेकिन अगर सवाल तुम्हारे Marks का है, कॉन्फिडेंट हो, फुली कॉन्फिडेंट हो तो जाओ, क्योंकि this is the last hope, ठीक है। और अगर एक बार ये वाला, मैं हर साल देखता हूं, अगर ये वाला स्टेप अगर तुम्हारा छूट गया, ठीक है, तो तुम स्टेप टू का अप्लाई नहीं कर पाओगे, स्टेप थ्री का अप्लाई नहीं कर पाओगे, I repeat नहीं कर पाओगे, समझ रहे हो। सोलह से बीस तारीख, सोलह से बीस तारीख जिसमें से कल का दिन निकल गया, तो अप्लाई करना है तो आज करो, अभी करो, इसी वक्त करो। Marks बढ़ना तय है, ये लास्ट होप है, ठीक है। तो I think you all should go for this thing. और एक बार फिर से बोल रहा हूं, Class 11 के क्लासेस शुरू हो चुके हैं। 11 क्लास का सबसे बड़ा जो इशू होता है वो ये है, इसको जरूर वीडियो को देखना, बहुत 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 दिल से बनाया हुआ वीडियो है, तुम्हारे लिए है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।